तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है उसका पार्ट सेवन है, यानी कि सातवां वीडियो है, जिसमें हम लोग सातवें चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैप्टर नंबर सेवन से बन सकता था उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं तैयार की हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा वी वी आई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझ कर सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा, फिर मैं आप लोग को सही आंसर तो बताऊंगी, तो फिर मेरे आंसर से आप लोग को अपना आंसर मिलाना है और लास्ट में आप अपना स्कोर हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं, ठीक। और बाकी तो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग को आसान लगेगा ही, अगर अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो। अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो हो सकता है कि इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देने में आप लोग को दिक्कत हो और शायद समझ में भी ना आए, ठीक। तो ज़रूरी है कि आप लोग चैप्टर पढ़े हों, नहीं पढ़े हैं तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, चले जाइए, class twelfth Urdu new session दो हज़ार बाईस तेईस के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है। ऑल चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का जितना भी चैप्टर है ऑलरेडी मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, तो वहाँ से जाकर आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक। अगर पढ़े हैं तो स्वागत है। सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चलिए हम लोग देखते हैं, पढ़ लिए हैं तो आप लोग के लिए एकदम आसान लगने वाला है। तो हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है, समझना है और उसी के साथ उसका सही आंसर याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो देखिए यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि टोबा टेक सिंह का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है, यानी कि जो चैप्टर है टोबा टेक सिंह, ये चैप्टर का संबंध किस कैटेगरी से है, किस सिन्फ़ से है। क्या ये चैप्टर एक मजमून है? देखिए ऑप्शन ए में है मजमून, बी में है दास्तान, सी में अफसाना और डी में है इंशाइया। यानी कि ये चैप्टर जो है ये क्या है, मजमून है कि दास्तान है कि अफसाना है कि इंशाइया है, यही आप लोगों को बताना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C, Toba Tek Singh नाम का ये जो चैप्टर है ये एक अफसाना यानी कि कहानी है। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि टोबा टेक सिंह किस शय का नाम है। ये जो टोबा टेक सिंह चैप्टर का नाम रखा गया है तो आखिर टोबा टेक सिंह किस चीज़ का नाम है? क्या ये गांव का नाम है कि दुकान का नाम है कि इंसान का नाम है कि परी का नाम है? आप लोग को यही बताना है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, गांव का नाम रहता है Toba Tek Singh. Option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है कि टोबा टेक सिंह अफसाना के अफसाना निगार कौन है? ये जो कहानी है अफसाना टोबा टेक सिंह, इस कहानी के लिखने लिखने वाले कौन है, अफसाना निगार कौन है? ऑप्शन ए में है सैयद सुलेमान नदवी, बी में है अहमद जमाल पाशा, सी में है जिलानी बानो और डी में है सआदत हसन मंटू। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D, Saadat Hasan Manto Toba Tek Singh नाम के इस अफसाना के अफसाना निगार हैं, यानी कि लेखक हैं, राइटर है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर चार है कि टोबा टेक सिंह का असल नाम क्या था? टोबा टेक सिंह का रियल नेम बताना है आप लोगों को। ऑप्शन ए में है बिशन सिंह, देखिए बिशन रहेगा, यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, बिशन बड़ी शीन रहेगा इस तरह, ये हो जाएगा ये, और यहाँ पर बड़ी शीन ऐसे बिशन, ऐसे लिखा जाएगा बिशन, ठीक। तो यहाँ पर छोटी सीन दे दिया गया, बट कोई दिक्कत नहीं है, समझ में तो आ रहा होगा आप लोगों को कि ऑप्शन ए में है बिशन सिंह, बी में है मोहम्मद अली और सी में है फजलदीन और डी में है कोई नहीं। तो टोबा टेक सिंह का असल नाम रहता है, मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बिशन सिंह। तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर पाँच है कि लाहौर पागल खाने के हिंदू और सिख पागलों को क्या कहाँ भेजा जा रहा था? जो लाहौर का पागल खाना था, लाहौर पागल खाने के हिंदू और सिख पागल को कहाँ भेजा जा रहा था? तो ये आप लोग को ऑलरेडी मालूम होगा, हिंदुस्तान भेजा जा रहा था। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि मुसलमान पागल कहाँ भेजे जा रहे थे? हिंदुस्तान में कि पाकिस्तान में कि अफ़गानिस्तान में कि ईरान में? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, पाकिस्तान में। सभी मुसलमान पागलों को पाकिस्तान भेजा जा रहा था। ये चैप्टर पढ़ा रही थी मैं, आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि बंटवारे के बाद हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका था। दो तीन साल के बाद ये भी तय हुआ कि अब पागलों का भी बंटवारा कर दिया जाए। तो जो हिंदू और सिख पागल पाकिस्तान में रह गए थे उनको हिंदुस्तान भेजा जा रहा था, और जो मुसलमान पागल हिंदुस्तान में रह गए थे पागल खाने के हिंद मतलब हिंदुस्तान के पागल खाने में जो मुसलमान पागल रह गए थे, छूट गए थे, उनको वापस पाकिस्तान भेजा जा रहा था। तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि एक मुसलमान पागल जो हर रोज़ अखबार पढ़ता था, उस खब एक मिनट, उस खबर हो गया, उस अखबार का नाम क्या था, यही आप लोगों को बताना है। एक मिनट, हाँ एक मिनट, एक मिनट, उस अखबार, ये खबर नहीं रहेगा यहाँ पर, इस तरह लिखाएगा अखबार, ठीक है। एक मुसलमान पागल था उस पागल खाने में जो कि हर रोज़ वो अखबार पढ़ता था, तो उसी अखबार का नाम बताना है, उस अखबार का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है इंडिया टाइम, बी में है हिंदुस्तान, सी में है नौ भारत, एक मिनट टाइम यहाँ पर आ जाएगा, ये इधर चला गया है, नौ भारत टाइम, ये तीनों जो है ना एक में रहेगा। ये हो गया ऑप्शन नंबर ए, ये हो गया बी और ये हो गया आप लोगों का सी, और ये डी में है ज़मींदार। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी ज़मींदार। ज़मींदार नाम का अखबार वो मुसलमान पागल जो था वो हर रोज़ पढ़ता था, ठीक। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। सवाल नंबर आठ है कि लाहौर का एक नौजवान हिंदू पागल जो कि मोहब्बत में नाकाम होकर पागल हो गया था, वह क्या था? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि लाहौर का एक नौजवान था हिंदू पागल जो कि मोहब्बत में नाकाम होकर पागल हो गया था, यानी कि लव फेलियर, ठीक है। तो वो क्या था? क्या वो एक वकील था कि डॉक्टर था कि रेडियो रेडियो इंजीनियर था कि ऑफिसर था? आप लोग को यही बताना है, ठीक। तो बताइए फटाफट। ये है ऑप्शन नंबर ए में है वकील, बी में है डॉक्टर, सी में है रेडियो इंजीनियर और डी में है ऑफिसर। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए वकील। वो जो पागल था वो एक वकील था जो कि मोहब्बत में नाकाम होकर पागल हो गया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि एक सिख पागल जो पंद्रह बरस की तवील तवील अरसे में एक लम्हे के लिए भी नहीं सोया था, उसका नाम क्या था? यहाँ पर बताना है कि उस पागल खाने में एक सिख पागल था जो कि पंद्रह सालों के तवील अरसे, मतलब मतलब इन पंद्रह सालों से उस पागल खाने में था और पंद्रह सालों में एक बार भी वो सोया नहीं था, तो उस पागल का क्या नाम था? तो देखिए ऑप्शन ए में है फजल दीन, बी में है टोबा टेक सिंह, सी में है मोहम्मद अली और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आप लोग को मालूम होगा, मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। इसका सही जवाब होगा option number B Toba Tek Singh. Toba Tek Singh पंद्रह सालों से उस पागल खाने में रहता है और पंद्रह सालों से एक बार भी टोबा टेक सिंह सोया नहीं रहता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दस है कि एक मुसलमान पागल जो अपने आप को कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना होने का ऐलान कर दिया, उसका नाम क्या था? वो कौन सा पागल था जो अपने आप को मोहम्मद अली जिन, जिन्ना होने का ऐलान कर दिया खिड़की से? तो ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। ऑप्शन देखते हैं फटाफट। ऑप्शन ए में है मास्टर तारा सिंह, बी में है टोबा टेक सिंह, सी में है फजल दीन और डी में है मोहम्मद अली। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मोहम्मद अली। ठीक, उसका नाम ही था मोहम्मद अली और वही खिड़की से ऐलान कर दिया कि वो मोहम्मद अली जिन्ना है, ठीक है, जो कि कायदे आज़म जिसको कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं और देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि टोबा टेक सिंह का एक मुसलमान दोस्त जो उससे मुलाकात के लिए आया था उसका क्या नाम था? टोबा टेक सिंह का एक मुसलमान दोस्त था जो कि टोबा टेक सिंह के से मिलने के लिए आया था, उस दोस्त का क्या नाम था? आगे देखते हैं फटाफट ऑप्शन। ऑप्शन ए में है फजल दीन, बी में है बलेर सिंह, सी में है मोहम्मद अली और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा option number A Fazl Deen. Toba Tek Singh के दोस्त का नाम रहता है फजल दीन। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। फटाफट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। बारह नंबर सवाल है कि रूप कौर टोबा टेक सिंह की क्या थी? रूप कौर टोबा टेक सिंह की क्या लगती थी? ऑप्शन ए में है बहू, बी में है बेटी, सी में है बहन और डी में है बीवी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बेटी। रूप कौर जो थी ना वो टोबा टेक सिंह की बेटी थी। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि नहीं, वो जो रूप कौर है वो टोबा टेक सिंह की बहन थी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बहन नहीं होगा। टोबा टेक सिंह का जो दोस्त रहता है ना फजलेदीन, फजलेदीन रूप कौर को अपनी बहन कहता है, बहन मानता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि टोबा टेक सिंह की बहन है रूप कौर, नहीं, टोबा टेक सिंह की बेटी है रूप कौर। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। I think आप लोग का डाउट क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि सादत हसन मंटू की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है, एक मिनट, ग्यारह इधर चला जाएगा, ग्यारह मई उन्नीस सौ दस, बी में है पंद्रह जून उन्नीस सौ सत्रह, सी में है ग्यारह मई उन्नीस सौ बारह और डी में है पंद्रह जून उन्नीस सौ सोलह। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी ग्यारह मई उन्नीस सौ बारह को सादत हसन मंटू की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि सादत हसन मंटू की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है पंजाब का लाहौर, बी में है फैज़ाबाद का सिमराला गांव, सी में है पंजाब का लुधियाना और लास्ट डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, एक minute, option number C, Punjab का लुधियाना जो है ना, वहाँ पर सादत हसन मंटू की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि सादत हसन मंटू, एक मिनट, हाँ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि सादत हसन मंटू की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ कब हुआ, शुरुआत कब हुआ? ऑप्शन ए में है, एक मिनट इसको और छोटा करना होगा, हाँ, ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ इकतीस, बी में है उन्नीस सौ बत्तीस, सी में है उन्नीस सौ तैंतीस और डी में है उन्नीस सौ चौंतीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तैंतीस में सादत हसन मंटू की अदबी ज़िंदगी का शुरुआत हुआ। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि सादत हसन मंटू के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम क्या था? ख्वाजा हसन निज़ामी की ख्वाजा ग़ुलाम हसन की हज़रत निज़ामुद्दीन और डी में है लास्ट सैयद वलीउल्लाह। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सही option option number B Khwaja Ghulam Hasan जो है ना सादत हसन मंटू के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था। आगे बढ़ते हैं, सेवनटीन नंबर सवाल है कि मंटू अपनी तालीम कहाँ से हासिल किए? ऑप्शन ए में है लाहौर, बी में है पटना, सी में है कोलकाता और डी में है अमृतसर। तो इसका भी जवाब आप लोग को मालूम होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अमृतसर से तालीम हासिल किए थे मंटू। आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह नंबर सवाल है कि सादत हसन मंटू का पहला अफसाना का नाम क्या है? पहला अफसाना यानी कि पहला कहानी का नाम क्या है? तो वो है तमाशा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं फटाफट, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि मंटू का पहला अफसाना जो तमाशा है वो कब शाये हुआ, कब प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ सैंतीस, बी में है उन्नीस सौ छत्तीस, सी में है उन्नीस सौ पैंतीस और डी में है उन्नीस सौ चौंतीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ तमाशा नाम का वो जो अफसाना था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि मंटू का पहला अफसानवी मजमुआ का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है चल चल रे गुड़िया, एक मिनट, चल चल रे, एक मिनट यहाँ पर गलत टाइप हो गया है। मंटू का पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब का नाम आप लोग को बताना है। तो ऑप्शन ए में है चल चल और यहाँ पर रे छूट गया है, चल चल रे नौजवान। ठीक, बी में है नमरूद की खुदाई, सी में है आतिश पारे और डी में है अपनी नगरिया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मंटू के पहले अफसानवी मजमुए यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम था ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी आतिश पारे। ठीक, याद रखना है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि मंटू की शादी बेगम सोफिया से कब हुई? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ उनतालीस, बी में उन्नीस सौ अड़तीस, सी में उन्नीस सौ सैंतीस और डी में उन्नीस सौ छत्तीस। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतालीस में मंटू की शादी बेगम सूफिया से हुई थी। अब ज़रूरी नहीं है कि सवाल इसी तरह से पूछेगा कि कब हुई, ये भी पूछ सकता है कि मंटू की शादी किससे हुई, तो ऑप्शन में दिया रहेगा बेगम सूफिया, तो ये भी आप लोग को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि आतिश पारे कब शाये हुआ? ये आतिश पारे जो अफसानवी मजमुआ है ये कब प्रकाशित हुआ? कहानी का किताब है ये, कब प्रकाशित हुआ? तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस। ठीक, सवाल नंबर ट्वेंटी थ्री है कि दर्ज ज़ैल में कौन मंटू का लिखा हुआ अफसाना है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जिसमें मंटू का लिखा हुआ अफसाना है यानी कि कहानी है। तो देखिए ऑप्शन ए में है स्याह हाशिए, बी में है पड़ोसन, सी में है घमंड और आठ दिन और डी में है शिकारी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्याह हाशिए। ये जो है ना स्याह हाशिए मंटू का लिखा हुआ मुख्तसर अफसाना है, याद रखना है। और ये जो है पड़ोसन, घमंड और आठ दिन, शिकारी, ये इनका लिखा हुआ फिल्म है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी फोर है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सा अफसानवी मजमुआ मंटू का लिखा हुआ नहीं है। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें दर्ज जिसमें मंटू का लिखा हुआ कहानी का किताब नहीं है, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है ऊपर नीचे और दरमियान, बी में है धुआं, सी में है खाली बोतलें खाली डब्बे और डी में है चल चल रे नौजवान। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी चल चल रे नौजवान। ये मंटू का लिखा हुआ कहानी का किताब नहीं है। ठीक है, ये एक फिल्म है। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि मंटू पाकिस्तान कब चले गए। ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ पैंतालीस, बी में है उन्नीस सौ छियालीस, सी में है उन्नीस सौ सैंतालीस और डी में उन्नीस सौ अड़तालीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ अड़तालीस में सादत हसन मंटू पाकिस्तान चले गए थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा फिल्म मंटू का लिखा हुआ नहीं है। कौन सा ऐसा फिल्म है जो कि मंटू का लिखा हुआ नहीं है, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है अपनी नगरिया, बी में है बेगम और सी में है गालिब और डी में है पराया घर। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी पराया घर जो है ना ये मंटू का लिखा हुआ फिल्म नहीं है, बाकी ये तीनों हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि सादत हसन मंटू अफसाना निगार के अलावा और क्या थे। ऑप्शन ए में है खाका निगार, बी में है नाविल निगार, सी में है ड्रामा निगार और डी में है सभी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सभी। सादत हसन मंटू अफसाना निगार के अलावा यानी कि कहानी लिखने के अलावा वो खाका भी लिखते थे, नावल भी लिखे थे और ड्रामा भी लिखे थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि मंटू के किस अफसाने पर मुकदमात चलाए गए। ठीक है, ऑप्शन में है खोल दो, बी में है ऊपर नीचे और दरमियान, सी में है काली शलवार काली शलवार और डी में है सभी। तो इसका भी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभी। इन सभी अफसाने पर ये जो जितना भी अफसाना है तीनों का तीनों अफसाना मंटू ने लिखा था और इन तीनों अफसानों पर मुकदमात चलाए गए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि सादत हसन मंटू का इंतकाल कब हुआ? सत्रह जून, इधर आ जाएगा सत्रह, सत्रह जून उन्नीस सौ पचपन की अट्ठारह जून नहीं सॉरी जनवरी, सत्रह जनवरी उन्नीस सौ पचपन और अट्ठारह जनवरी उन्नीस सौ पचपन की उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन की बीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ पचपन को सादत हसन मंटू का इंतकाल हो गया, उनकी मौत हो गई। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों का थर्टी नंबर। ठीक है, सादत हसन मंटू का इंतकाल कहाँ हुआ? ऑप्शन ए में है फैज़ाबाद, बी में है लुधियाना, सी में है लाहौर और डी में है पटना। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, लाहौर में सादत हसन मंटू का इंतकाल हो गया था, उनकी मौत हो गई थी। तो ये हो गया आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी सही जवाब।
तो ये था चैप्टर नंबर सेवन का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया, समझ में आया तो वीडियो को लाइक फटाफट कर दीजिए, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।